नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपनी चैनल fantasyduniya में। गाइस, इस शॉर्ट रिव्यू सा वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Mgm vs Alt के बीच जो खेला जाएगा शारजा CBFS T10 का मैच। गाइस, दोनों टीम अपने सभी मैचेस विन करके आ रहे हैं, इसका मतलब दोनों टीम स्ट्रांग है। बट आपको ना कुछ पॉइंट्स इस मैच का समझना पड़ेगा, जो मुझे लगता है कि थोड़ा सा एमजीएम हल्का सा बेटर है, खास करके इनका बैटिंग जो है ना वो कुछ प्लेयर्स के ऊपर डिपेंडेंट है और ऊपर ओपोनेंट के जो बैटिंग है ना वो गाइस सिंगल हैंडेडली दो ही प्लेयर के ऊपर डिपेंडेंट है। अब कौन से वो दो प्लेयर है वो भी मैं आपके सामने रखूंगा इस वीडियो में। डेप्थ analysis थोड़ा सा एमजीएम गाइस आप फेवर में बना सकते हो, खास करके इनके पास जो एक दो बड़े हिटर है ना ये बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाले हैं इस मैच में। तो पूरा वीडियो ध्यान से देखना, पसंद आए तो लाइक कर देना। चैनल में अगर न्यू हो, फर्स्ट टाइम देख रहे हो वीडियो, तो सबसे पहले आप सब्सक्राइब करो, क्योंकि यूरोपियन क्रिकेट लीग का गाइस बहुत सारे मैचेस, बहुत सारे न्यू टीम्स ऐड होंगे। डोमेस्टिक मैचेस पे हम लोग का सबसे ज़्यादा फोकस रहता है और हाँ, इंटरनेशनल मैचेस के अपडेट, एक्सचेंज 22 पिक्स वगैरह आपको टेलीग्राम पे दिया जाता है। इस मैच का भी मैं final update, final team Telegram पे आपके साथ शेयर करूंगा। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से आप टेलीग्राम ज्वाइन हो सकते हो, या फिर कमेंट सेक्शन में जो लिंक पिन किया हुआ रहेगा ना, ब्लू कलर का लिंक, उससे भी आप टेलीग्राम ज्वाइन हो सकते हो और ना आप सर्च भी कर सकते हो टेलीग्राम पे जाके एट द रेट लगा के teams F D F, teams F D F carefully search करना, बट मैं प्रेफर करूंगा लिंक से आप ज्वाइन हो जाओ फटाफट। तो आता हूँ इस मैच, इस मैच के analysis में। तो बेसिकली शारजा पे मैचेस खेले जा रहे हैं जहाँ का ग्राउंड इंटरनेशनल मैचेस में हम लोग देखते हैं कि बहुत छोटे होते हैं, बट ये डोमेस्टिक मैच है और इसमें ना और भी ज़्यादा छोटा ग्राउंड है, तो रन अच्छे खासे बन रहे, बट उसके लिए अच्छा कनेक्शन और अच्छा बैट्समैन चाहिए। बिकॉज आप अगर देखे होंगे डोमेस्टिक बैट्समैन एक दो छोड़ के ज़्यादातर बड़े प्लेयर्स अब तक बड़े स्कोर किया है, अदरवाइज स्कोर थोड़ा मुश्किल हो रहा है। 100 से 90 मान के चलो अगर बड़े प्लेयर्स खेले तो इंडिविजुअली 110-15 हो सकता है, अदरवाइज अगर आप देखोगे एक दो जो बड़े हिटर है वो अगर आउट हो जाते तो रन स्कोर कम बनेंगे। ये बहुत की नोट्स होता है, इसके कारण अपना बैकअप टीम भी रख सकते हो ऐसे मैचेस में। 10 मैच बैट फर्स्ट ने विन किया, 10 मैच ने बैटिंग सेकंड ने विन किया, तो ओवरऑल मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा मायने नहीं देगा बैट फर्स्ट और बैट सेकंड, जो भी होगा इस एक बैलेंस टीम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एमजीएम से हम लोग फेवर कर सकते हैं कौन से प्लेयर्स को, देखो एम आदिल मलिक और एमडी हसन दोनों आपको पावर प्ले में बैटिंग करते हुए दिख सकता है, दोनों का स्कोर इस सीरीज में अच्छा रहा नहीं है। इवन CBFS T20 जो हुआ था उसमें भी एक भी मैच में आदिल मलिक ने अच्छा स्कोर किया नहीं था, उसमें मोहम्मद हसन एक दो मैच में सिर्फ हिटिंग कराया था। तो ये दो बंदा गाइस आपको ना एज अ बॉलर प्ले कर सकता है, बट एज अ बैट्समैन बहुत अच्छा नोट्स नहीं है, तो इन दोनों से मैं आदिल मलिक को लूंगा। एक और बात है, ये दो बैटिंग करेगा मतलब ओपोनेंट के जो पावर प्ले वाले बॉलर्स है उनको विकेट मिलने के चांसेस हो जाते हैं, इस पॉइंट पे ध्यान देना। राहुल चोपड़ा मिडिल ऑर्डर अच्छा खेला है, वकास अली मिडिल ऑर्डर अच्छा खेला है, मतलब इनका मिडिल ऑर्डर अच्छा खासा चल रहा है अब तक। एम चौधरी अपने विकेट लॉस करके नहीं आएंगे जो मुझे एटलीस्ट लगता है। नियाज खान हिटिंग करा सकता है, इनका मिडिल ऑर्डर अच्छा है, मिडिल ऑर्डर के बैट्समैन अच्छे हैं, इसका मतलब है ओपोनेंट के मिडिल ऑर्डर के बॉलर्स को हम लोग मे बी स्किप कर सकते हैं इस मैच में।
डिफेंशियल पिक एस नूर क्योंकि दो दो ओवर डाल रहा है, खास करके मिड ओवर में बॉलिंग कराएगा तो विकेट मिल सकता है। Niyaz Khan default as a cap VC Danish Qureshi एक बहुत बढ़िया बंदे इस मैच में एज अ कैप वीसी तो ये तीन जो बॉलर है ना, ये आपको दो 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 ओवर करते हुए दिख रहा है। और गाइस दो ओवर कौन कर रहा है? आदिल मलिक। मतलब चार बॉलर है हमारे पास जो दो ओवर वाले हैं। इनमें से तीन नियाज खान, आदिल मलिक, दानिश हमारे मस्ट पिक होंगे। Safiullah Noor one sided team में आप ट्राई कर सकते हो। Opening bowling Niyaz, Danish Qureshi one change S Noor. बार बार बता रहा हूँ मैं मिडल ऑर्डर के बॉलर ना बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। अगेंस्ट गाइस किन का, जो टीम के अगेंस्ट इस मैच में एमजीएम खेलेगा ना, उस टीम का मिडल ऑर्डर के बैट्समैन जो है ना थोड़े से मुझे वीक लग रहा है और ये प्लेयर बहुत ज़्यादा यूजफुल हो सकता है इस मैच में। Adil Malik middle order bowler Danish Qureshi, Mohammad Hasan. Mohammad Hasan देखो हर समय तो बॉलिंग कराएगा नहीं तो प्योर आपको पावर डेथ बॉलर ये मत मानो। Pure death bowler Niyaz, Danish Qureshi करते हुए दिखना तो चाहिए एटलीस्ट। बीजी ओवरऑल परफॉर्मेंस रहा है, मैं बहुत ज़्यादा यहाँ पे ध्यान दूंगा नहीं क्योंकि जो प्लेयर्स के बारे में मैंने आपको बताया वही इंपॉर्टेंट रहेंगे। इसमें से बिलाल आसिफ जो C B F S T twenty में भी अच्छा खेला है, पाकिस्तान ओरिएंट गाइस पाकिस्तान का प्लेयर है, तो इनको हम लोग ट्राई कर सकते हैं। रेस्ट गाइस सेम होना चाहिए मेरे हिसाब से। और हाँ, नवाब खान, इनका सी बी एफ एस बहुत अच्छा गया है, ओवरऑल रिकॉर्ड भी नवाब का बहुत अच्छा है गाइस। नवाब खान अगर खेलते हैं ना, श्योर शॉट डेथ बॉलिंग कराएगा विथ दानिश कुरैशी, तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा अगर नवाब खान खेले तो। ए एल टी से सागर कल्याण सत्तर मारा है लास्ट इनिंग्स में, बट ये ना थोड़े से मुझे लगता है कि ना वीक टीम के अगेंस्ट ज़्यादा अच्छे खेलने वाले प्लेयर है, डिसेंट प्लेयर है, ऐसा नहीं कि टीम से ड्रॉप करना है, बैटिंग सेक्शन से लेना ही पड़ेगा, बट आप वीक टीम के अगेंस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा खेलता है। खलीद शाह, मेरा मानना है नियाज खान दानिश कुरैशी पावर प्ले में बॉलिंग कराएगा तो मुश्किल होगा इन दोनों को बैटिंग करना, क्योंकि ओपोनेंट के बेस्ट बॉलर्स है। अंश टेंडन इस मैच में मिड ऑर्डर के बॉलर ओपोनेंट के थोड़े से वीक है, सफीउल्लाह नूर के ऊपर डिपेंडेंट है। आदिल मलिक दोनों विकेट ले जाते हैं, हिट एंड मिस नेचर के प्लेयर है आदिल मलिक। तो अंश और गाइस खलीद इब्राहिम, इवन सलमान शाहिद, ये प्लेयर्स जो है ना मिडल ऑर्डर के प्लेयर्स, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा की रोल प्ले करेगा। खलीद इब्राहिम को आप इस मैच में एज अ कैप वीसी बेशक यूज़ कर सकते हो, अच्छे डिफेंशियल पिक लग रहे हैं मुझे खलीद। हर्षित कौशिक आपके लिए डिसेंट पिक है, बेसिकली बैटिंग कराए बॉलिंग कराएगा, दो दो ओवर बॉल फर्स्ट करेगा, बहुत की रोल प्ले करेगा, बॉल सेकंड करेगा। शायद मैं इनका बैटिंग ऑर्डर देखते हुए, इनका बैटिंग टीम का देखते हुए शायद मैं इग्नोर करना पसंद करूंगा, बट आप ना ट्राई कर सकते हो क्योंकि दो ओवर वाले बॉलर बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। नसीर अजीज लास्ट मैच में एक ही ओवर डाला था, इन दोनों में डिफरेंस क्या है ना, Naseer right arm off spin है, ये है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स। और ओपोनेंट के पास अगर जाओगे ना, खास करके ओपोनेंट के जो मिडल ऑर्डर के बैट्समैन है, देखो सभी राइट हैंडेड बैट्समैन है, तो हर्षित कौशिक एक्सपीरियंस थोड़ा सा कम है, बट आपकी टीम में पंत प्ले कर सकता है ओवर नसीर अजीज। मोहम्मद शमी दोनों मैच में विकेटलेस, बॉल फर्स्ट करेगा तो डेथ करा सकता है, ये सोचते हुए हम लोग ट्राई कर सकते हैं। मोहम्मद मुदस्सर, देखो ये जो प्लेयर है ना जनता नहीं लेगा, बट मैं मानता हूँ अगर बॉल फर्स्ट करता है ना डिफेंशियल प्ले करेगा, क्योंकि ये डेथ कराएंगे और ओपोनेंट के डेथ बैटिंग अगर वकस अली खेल गया, राहुल चोपड़ा खेल गया तो बात अलग है, जो जो वन डाउन टू डाउन खेलेगा, बट इनके उसके बाद के जो प्लेयर्स है ना, अगर उनको मोहम्मद मुदस्सर बॉलिंग करेंगे ना तो विकेट निकालेंगे। तो बॉल फर्स्ट हुआ तो मैं मानता हूँ मोहम्मद मुदस्सर बहुत बढ़िया की रोल प्ले करेगा।
थोड़ा सा पास रिकॉर्ड है, मैं बहुत ज़्यादा इनके रिकॉर्ड्स आपके साथ रख नहीं रहा हूँ, ठीक है। तो आप चाहो तो यहाँ पे रिव्यू कर सकते हो। ये टी टेन का रिकॉर्ड है इनका। तो मैं एक्चुअली क्या है ना, देखो अलग अलग टीम के लिए सभी प्लेयर्स बिलोंग करते थे, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा आगे पीछे होता था रिकॉर्ड। बट मोहम्मद मुदस्सर जैसे कि हो गया, सी बी एफ एस में खेला था इसी टीम के लिए प्रोबेबली, तो ये अच्छा नहीं, इस टीम के लिए नहीं, दूसरा टीम से। तो यहाँ पे छः विकेट निकाले थे। ये डेथ में बहुत की रोल प्ले करेगा मोहम्मद मुदस्सर जैसे बॉलर। इवन मोहम्मद समीर, खलीद इब्राहिम आपके लिए मस्ट है, जो आइडियली मुझे लगता है ये दो बंदा डेथ करा सकता है, तो इन दोनों को मैं रखूंगा। और नसीर अजीज शायद मैं रोटेट करूंगा, क्योंकि इनका टी टेन रिकॉर्ड इकतीस मैच में बीस विकेट है। बट वो जो टीम के लिए खेलता था वो टीम अलग है। उस टूर्नामेंट में गाइस बहुत अच्छे अच्छे बैट्समैन खेलते थे, वसीम मोहम्मद, सीपी रिजवान सभी खेलते थे, बट इस टूर्नामेंट में ऐसे बैट्समैन है नहीं, तो यहाँ पे विकेट मिल सकता है। बट मैं मानता हूँ अगर बॉल फर्स्ट हुआ मोहम्मद मुदस्सर को ट्राई कर सकते हो आप लोग। नियाज खान मेरे हिसाब से डिसेंट कैप ऑप्शन है। राहुल चोपड़ा गाइस हिट और मिस है, प्योर कैप नहीं है। बट देखो दानिश कुरैशी पंत है इस मैच में ना, वो जो प्योर ऑलराउंडर होते हैं ना, जो बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट देंगे, ऐसे वाले प्लेयर कोई है नहीं। आदिल मलिक को लग सकता है आपको, बट ये बैटिंग सबको ज़्यादा पॉइंट देने नहीं वाला, बॉलिंग से हिट एंड मिस प्लेयर है। इस टूर्नामेंट में अब तक विकेट नहीं निकाले हैं, लास्ट टूर्नामेंट में विकेट निकाले थे एक ही मैच में चार, अदरवाइज डिसेंट था इनका। ये रहा मेरा फिलहाल अपडेट, जहाँ पे मैंने राहुल को कैप वीसी बनाया, जो विकी से भी पॉइंट दे सकता है, बैटिंग से भी पॉइंट देंगे। नियाज को मैंने कैप्टन रखा है। खलीद शाह है मेरे फिलहाल टीम। अगर इनके जगह ना मोहम्मद मुदस्सर बहुत खराब पिक नहीं होगा, मैं बार बार बता रहा हूँ, जरूर ट्राई करना। खलीद इब्राहिम, हर्षित कौशिक, नसीर अजीज, इवन नसीर अजीज की जगह भी बॉल फर्स्ट हुआ तो मोहम्मद मुदस्सर यूज़ करो। अंश टंडन है, वकस अली है, सागर कल्याण है और हमारे पास है आदिल मलिक। ये रहा मेरा ना फिलहाल अपडेट। मैं फ्यूचर अपडेट आपको आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे देने वाला हूँ, तो आप टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और Mohammad Mudassar over Nasir Aziz specially ball first बेशक यूज़ कर सकते हो। बाकी कुछ भी अपडेट होगा आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे आ जाएगा, टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। Thank you yes, मिलते हैं मैच टाइम पे।